SHUKLA STUDYPOINT आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHUKLA STUDYPOINT में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे BA second year fourth semester के क्वेश्चन पेपर के बारे में। और ये एग्जामिनेशन 2022-23 का है, यानी कि अभी ये कल परीक्षा हुई है आपकी, और आज मैं आपको पेपर दिखा रहा हूँ। और पेपर इसलिए इम्पोर्टेंट है ये क्योंकि यह लिखित क्वेश्चन पेपर है। और आपको बता दूं कि अधिकतर विश्वविद्यालयों की परीक्षा लिखित होने वाली है, तो आपको अंदाज़ा लगेगा कि हमारे परीक्षा में ऐसे ही प्रश्न आने वाले हैं। ये प्रश्न है आपका, मतलब प्रश्न पत्र है मॉडर्न एंड मेडिवल history का। मेजर कोर्सेस में अगर जिन छात्र छात्राओं ने इसको लिया होगा उन्हीं में आया है। तो BA second year fourth semester में एक प्रकार से ऐसे ही प्रश्न आप में भी लिखित आएंगे। और आपको बता दूं कि हमने कुछ आपको, अ, क्वेश्चंस और आंसर्स करवाए थे, वहां से बहुत सारे प्रश्न फंसे हुए हैं इस क्वेश्चन पेपर में। ये क्वेश्चन पेपर है महाराजा सुहेलदेव यूनिवर्सिटी के, आजमगढ़ में पड़ती है यह विश्वविद्यालय, तो यह यूनिवर्सिटी, तो इसमें एक प्रकार से परीक्षा बड़ी जल्दी हो रही है। तो एक प्रकार से बहुत अच्छे तरीके से परीक्षाओं का एक प्रकार से तारतम्यता इसने स्थापित कर ली है। और एक शेड्यूल जो इसका है बड़ा फे-, मुझे तो बड़ा अच्छा लगता है कि भाई अभी थर्ड सेमेस्टर के महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ का पेपर हुआ है और इसका फोर्थ सेमेस्टर का पेपर हो रहा है बड़ा जल्दी एक प्रकार से। इसी प्रकार से राजा महेंद्र प्रताप सिंह अलीगढ़ यूनिवर्सिटी, तो ये एक प्रकार से ये सब अपना एक प्रकार से ट्रैक पकड़ चुकी हैं। अब कुछ विश्वविद्यालय थोड़ा सा भी पीछे हैं, वो भी ट्रैक पर आ जाएंगे, तो ये बड़ी अच्छी बात है। तो ये क्वेश्चन, इसका, इसका लाभ क्या होगा? इसका लाभ ये होगा जो हमारे राम मनोहर लोहिया विश्वविद्यालय के छात्र छात्राएँ हैं, या फिर वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल के हैं, या महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के हैं, या अन्य विश्वविद्यालय के हैं, सिद्धार्थनगर विश्वविद्यालय में तो खैर ऑब्जेक्टिव परीक्षा होगी, या इसी प्रकार से जिनमें सेकंड सेमेस्टर में ऑब्जेक्टिव हुई उनमें ऑब्जेक्टिव होगी, फोर्थ सेमेस्टर में भी, ये बात ध्यान रखिएगा। यानी कि जो विषम सेमेस्टर है उसकी परीक्षाएं सेम होंगी और सम सेमेस्टर की परीक्षाएं सेम होंगी। विषम में जैसे फर्स्ट सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर, तो ये विषम हो गई, तो इसमें सेम परीक्षाएं होती हैं सेम पैटर्न पर। और कुछ विश्वविद्यालय में जो सम सेमेस्टर होता है उसमें एक प्रकार से सेम परीक्षाएं होती हैं, मतलब अधिक-, अधिकतर में यही फंडा होता है, लेकिन कुछ में थोड़ा सा नियमावली चेंज है, जैसे कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया में अभी तक ऑब्जेक्टिव परीक्षा नहीं हुई है, ठीक है, यहाँ पर एक प्रकार से लिखित परीक्षा ही हो रही है। तो मॉडर्न, अ, एंड मेडिवल history में आपको एक प्रकार से पेपर फर्स्ट है, उसका क्या पढ़ना है आपको, history of मॉडर्न इंडिया अठारह सौ सत्तावन ईस्वी से लेकर के 1950 ईस्वी तक के इतिहास के बारे में पढ़ना है। और मैंने एक प्रकार से आपको क्वेश्चन पेपर दिया था, आप देख लीजिएगा, ठीक है। टाइम आपको थ्री आवर्स का दिया गया था, तीन घंटे का, और 75 नंबर का पूर्णांक है। आइए देखते हैं कैसे कैसे प्रश्न आपसे पूछे गए थे। Attempt questions from all sections as per instructions, यानी सभी खंडों से निर्देशानुसार प्रश्नों के उत्तर दीजिए। देखिए सेक्शन ए यानी खंड आ, very short answer type questions पूछे जाते हैं खंड आ से, अति लघु उत्तरीय प्रश्न। इसको लेकर के निर्देश दिया जाता है कि attempt all parts of this question, give answer of each part in about fifty words, यानी आपको 50 शब्दों में एक प्रश्न का उत्तर लिखना है। सभी भागों के उत्तर अनिवार्य हैं इस प्रश्न के, ठीक है, और प्रत्येक भाग का उत्तर आपको 50 शब्दों में लिखना है। 2 नंबर का एक प्रश्न है, 10 क्वेश्चन आपको करने पड़ेंगे। इस प्रकार से 20 नंबर यहाँ से आपको मिलने वाले हैं। देखिए पहला प्रश्न आपके लिए आया था, पूछा गया था, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सरदार वल्लभ भाई पटेल के बारे में आपसे पूछा गया था, इनके बारे में आपको बताना था। सरदार वल्लभ भाई पटेल सभी लोग जानते हैं इनके बारे में। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था स्वराज पार्टी के बारे में, स्वराज दल के बारे में, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न था। तो इन सभी प्रश्नों को आप लोग पढ़ लीजिएगा, बाकी मैं मॉडल पेपर जल्दी हल करवाऊंगा तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दादा भाई नौरोजी के बारे में आपसे प्रश्न पूछा गया था, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। वहीं अगला प्रश्न आपसे मुस्लिम लीग से पूछा गया था, मुस्लिम लीग। अच्छा, मुस्लिम लीग लिख देने का मतलब ये है कि मुस्लिम लीग के बारे में आप बताएं कुछ बातें, ठीक है, पचास शब्दों में लगभग। अगला प्रश्न आप देखिएगा लखनऊ पैक्ट यानी लखनऊ में जो समझौता हुआ था इसके बारे में भी मैंने आपको बताया था, लखनऊ समझौता, पूना पैक्ट, इन सभी समझौतों के बारे में बताया था। इसके अलावा होम रूल लीग एक प्रकार से के बारे में बताया था, होम रूल क्या है इसके बारे में बताया था, एनी बेसेंट वाला पूरा, ठीक है। तो इस प्रकार से प्रश्न पूछे गए थे, इंपॉर्टेंट प्रश्न थे और आपकी परीक्षा में आए भी हुए भी प्रश्न थे, मतलब और आपकी परीक्षा में आ सकते हैं जिनकी परीक्षाएं अभी नहीं हुई हैं। प्रश्न आप अगला है आपका पार्टीशन ऑफ बंगाल यानी 1905 ईस्वी में जो बंग भंग वाला एक प्रकार से हुआ था, तो बंगाल का विभाजन जो हुआ 1905 में, इसके बारे में भी मैंने आपको बताया था। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था वुड्स डिस्पैच ऑफ 1854 यानी कि अठारह सौ चौवन ईस्वी का जो वुड डिस्पैच है, खास करके शिक्षा से रिलेटेड भी रहा, तो इसके बारे में आपको बताना था। इंपॉर्टेंट प्रश्न, इसके बारे में मैंने चर्चा करी। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था आयरन इंडस्ट्रीज यानी लौह उद्योग के बारे में आपको बताना था, ये भी प्रश्न बढ़िया है। अगला प्रश्न दसवां नंबर पूछा गया था development of railways in India, Bharat में रेलवे का विकास, ये भी बढ़िया प्रश्न था। तो इस प्रकार से दस क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे अति लघु उत्तरीय में, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया खंडबा में, आप देखिएगा सेक्शन बी यानी खंडबा, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं, लघु उत्तरीय प्रश्न जिसको बोलते हैं हिंदी में। इसको लेकर के नोट आपको दिया जाता है कि भाई इसमें से पांच प्रश्न आपको करने होते हैं। Attempt any five questions of this sections, give answer of each question in about two hundred words, यानी कि किन्हीं दो मतलब किन्हीं पांच प्रश्नों के उत्तर दीजिए, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर लगभग आपको 200 शब्दों में देना है। यहाँ पर पेपर में मिसप्रिंट हो गया था, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर पांच क्वेश्चंस आपको करने पड़ते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं पांच क्वेश्चंस करने हैं, सात सात नंबर के एक प्रश्न है तो पैंतीस नंबर आपको यहाँ से मिल जाने हैं। आठ क्वेश्चंस आपको दिए होते हैं, उनमें से केवल पाँच प्रश्नों को आपको करना होता है। पहला प्रश्न आप देखिएगा, discuss the cases of the of the revolt of 1857, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारणों की विवेचना कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसके बारे में चर्चा हो चुकी है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था discuss the foreign policy of Lord Lytton, Lord Lytton की विदेश नीति की विवेचना कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, या फिर पूछा भी गया था आपकी परीक्षा में, राजा एक प्रकार महाराजा सुहेलदेव यूनिवर्सिटी आजमगढ़ में, ठीक है, और बाकी विश्वविद्यालय में प्रश्न आ सकता है। प्रश्न क्या है, discuss the internal policies of Lord Ripon. Lord Ripon की आंतरिक नीतियों की विवेचना कीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। वहीं अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था critically examine the cases of the partition of Bengal, यानी बंगाल विभाजन के कारणों का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए, बढ़िया प्रश्न है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था write an essay on the development of railways in India during the British period, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न था। वहीं अगला यानी ब्रिटिश काल में भारत में रेलवे के विकास पर निबंध लिखिए, बढ़िया प्रश्न था। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था एवोल्यूशन द एक्ट ऑफ 1919, यानी 1919 का जो अधिनियम है इसका मूल्यांकन कीजिए। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था आठ, आठवां नंबर प्रश्न देखिएगा, examine importance of government of India act of 1935, यानी 1935 के भारत सरकार अधिनियम के महत्व का परीक्षण कीजिए। इंपॉर्टेंट प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए, यह भी ध्यान रखिएगा। तो इस प्रकार से ये प्रश्न आपका पूछा गया था। आगे बढ़ते हैं तो प्रश्न क्या था आपका भाई, ये प्रश्न पूछा गया था। देखिए इस प्रश्न पत्र का और अगले आपका जो आप में यानी अधिकतर विश्वविद्यालयों में जो खास करके जो मध्यकालीन इतिहास होता है उसका सिलेबस कुछ, कुछ दूसरा है। यानी आपको अगर अधिकतर विश्वविद्यालय में आप देखिएगा तो मध्यकालीन इतिहास अगर आप लेते हैं तो आधुनिक विश्व के इतिहास के बारे में आपको पढ़ना पड़ता है चौदह सौ तिरपन ईस्वी से लेकर के उन्नीस सौ पचास ईस्वी तक के इतिहास के बारे में। लेकिन इसका ये पेपर फर्स्ट है, तो पेपर फर्स्ट में आपका जो थर्ड सेमेस्टर में हम लोगों ने पढ़ा था, थर्ड सेमेस्टर में हमने आपको बताया था अठारह सौ मतलब सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी से लेकर के उन्नीस सौ पचास तक के इतिहास के बारे में समझा था। लेकिन यहाँ पर आपको एक प्रकार से पेपर का नाम क्या है यहाँ पर देखिएगा, चूँकि मैं सोच रहा था कि भाई इन प्रश्नों को मैंने थर्ड सेमेस्टर में बताया था और ये आपका फोर्थ सेमेस्टर में आ गया, तो ये देखिए थोड़ा सा सिलेबस इसका थोड़ा सा क्या है, थोड़ा सा देखिए मेजर कोर्स में है, फर्स्ट पेपर है ये, इसका सेकंड पेपर भी परीक्षा होगी, ठीक है। तो हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न इंडिया का ये question paper है, देखिए अठारह सौ सत्तावन से लेकर के उन्नीस सौ पचास ईस्वी तक का, और बाकी देखिए कौन सा पेपर आता है, ठीक है। तो लेकिन अधिकतर विश्वविद्यालय में आपको आधुनिक विश्व का इतिहास पढ़ना पड़ेगा, हालाँकि उसका मॉडल पेपर मैं आपको दे दूंगा। तो ये देखिए आप, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हम थोड़ा सा जानने का प्रयास करते हैं। तो ये यहाँ तक प्रश्न आपका हो गया था, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम का मूल्यांकन कीजिए, ओके, ये प्रश्न आपका हो गया था। नहीं, चलिए अगला प्रश्न सातवां नंबर देखिएगा, evolution evaluate the act of 1999 AD, 1919 के अधिनियम का मूल्यांकन कीजिए। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, examine importance of government of India act of 1935, 1935 के भारत सरकार अधिनियम के महत्व का परीक्षण कीजिए। ये भी प्रश्न आपका बढ़िया था। आगे बढ़ते हैं तो ये सब प्रश्न आपका थर्ड सेमेस्टर के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और मतलब और यूनिवर्सिटीज़ के लिए। बाकी लगभग सभी विश्वविद्यालय में आपका सिलेबस है आधुनिक विश्व का इतिहास चौदह सौ तिरपन ईस्वी से लेकर के उन्नीस सौ पचास ईस्वी तक। हालांकि लेकिन पेपर बच्चे ने भेजा तो मैं आपको दिखा दे रहा था, ठीक है।
कि हो सकता है कुछ विश्वविद्यालय हो सकता है इसी प्रकार से फंडा अपना रहे हो, तो पेपर आपको दिखाना जरूरी है। अगला प्रश्न है, अगर थर्ड सेमेस्टर का आप लोगों ने देखा होगा तो निश्चित तौर पर ये प्रश्न आपका आसानी से हो जाते हैं, लगभग इन सभी प्रश्नों पर हमने चर्चा करी थी। अगला प्रश्न है, write a short note on the growth of communalism in India, यानी भारत में सांप्रदायिकता के विकास पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखी, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। खंड सात से प्रश्न आपसे पूछा गया था, देखिए लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। Answer any two questions of this section, give answer of each question in about 500 words. ठीक है, दो प्रश्नों के उत्तर करने हैं आपको यहाँ से, 500 शब्दों में एक प्रश्न के उत्तर को आपको लिखना है। प्रश्न है, discuss the nature of 1857 revolt, यानी अठारह सौ सत्तावन के स्वरूप, विद्रोह के स्वरूप की विवेचना कीजिए। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, review the British education policy in India between 1857, uh, to 1905, यानी कि अठारह सौ सत्तावन से 1905 के बीच भारत में ब्रिटिश शिक्षा की समीक्षा कीजिए। बढ़िया प्रश्न था। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर पूछा गया है, write a short note on various reform of Curzon, यानी कर्जन के विभिन्न सुधारों पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। बढ़िया प्रश्न था। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, write a short note on growth of railways, यानी रेलवे के विकास पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो ये सारे प्रश्न आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि आपकी परीक्षा में पूछे गए थे। ठीक है, तो ये इसी विश्वविद्यालय में सिलेबस था, बाकी विश्वविद्यालय में एक प्रकार से दूसरा सिलेबस है। आधुनिक विश्व का इतिहास 1453 से 1950 तक, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।